विश्व की शांती के लिए Global Summit 2022 में आई हुए Mount Aubu की धर्ती पर देश से विदेशों से आई हुए भेनों भाईों बुज़र्गों मंच पर बैठे हुए बहुती अति विशिष्ट अतिथी गन एमम इस संस्ता के वो और्गनाईजर्स जिनकी बहुती मैनत और लगन के साथ एक बहुत बड़ा कारकर्म संपन होने जा रहा है मुझे खुशी है कि बहुती बड़ी बड़ी विभूतियां राजनीतिक इस मंच से आपको अपने जीवन का ग्यान देके गए राजनीतिक भी समाजिक भी और धार्मिक भी और इसी मंच पर डॉक्टर्स मीडिया और कुछ समाजिक लोगों को भी समय दिया गया सुदान्शु जी जैसे बहुती अच्छे व्यक्ति बहुती अच्छे परवक्ता जिस मंच पर बैठे हों मुझे लगता है कि आप बहुती खुश नसीब है जिन्होंने सुना मेरे जैसे तुछ व्यक्ति को जिसका काम उस डिग्री का था जिसको को हाथ लगाने को तयार नहीं था वो था कोवीड के उस भ्यानक समय में उन लाशों का दासंस्कार करना जिनको को हाथ लगाने को तयार नहीं था ये काम हम पिछले 25 साल से कर रहे थे कभी सोचा नहीं था कि देश के अंदर इतनी बड़ी तरास दियाएगी जरा याद कीजिए पिछले ढ़ाई साल जब आपस में हम शकल देखने को मौताज थे किसी को आवाज से और किसी को आँखों से पहचानते थे और उस समय को याद कीजिए जब वो भ्यानक समय आया तो सब के टेलीफोन बंद हो गए समाज के लिए को आगे आने को उस समय तयार नहीं वह रहा था जब लोगों की लाशे घरों के अंदर पड़ी हुई थी वो शक्ति इश्वर ने दी बिल्कुर ठीक का भाई साब ने कि ध्यान लगा के काम करों के इश्वर खुद आता है लेकि शक्ति इश्वर देता है वो शहीद भागर सिंग सेवा दल को शक्ति मिली और 4200 से ज़्यादा जो डेट बाडी को किरमेट करने का इश्वर ने मोका दिया वो हमारी शक्ति नहीं थी मेरे वो ड्राइवर्स जो शहीद भी हो गए लेकिन पीछे नहीं हटे मेरे वो शम्शान गाट पे काम करने वाले करमी मेरे खुद के बेटे मेरा बेटा एक लंडन से मास्टर कर क्या डिजास्टर मनेजमेंट का वो डेट बोडिस उठा रहा था मेरे साथ जोजी सिंग मेरी धर्म पत्मी रोटियां बांद के हमको शम्शान पे बेचती थी और बाइस तिन वह भूलता नहीं अपने जीवन के छोटे छोटे बच्चे अपने पिता की लाश लेके आते थे या मा की लेके आते थे उनको नहीं पता होता था शम्शान क्या होता है क्रिमेशन क्या होता है लेकिन वो देखने का समय आया कि करोड़ पती हो चाँ सैकिल वाला हो घर के अंदर बैटा था और रोटी नीचे से ऐसे जाती थी दिरवाजे के नीचे से जैसे जानवर को दी जाती है उस समय इंसान को अकल आनी चाहिए थी इश्वर को मानना पड़ा लोगों को और जो वक्त फिलम का गीत था उसका वो अंतरा बार बार याद आता है मुझे कि आदमी को चाहिए वक्त से डरके रहे कौन जाने किस गड़ी वक्त का बदले मिजाज कि मिजाज ही बदला कि हमारे को हमारी अवकाद दिखाई गई मुझे वो दिन नहीं भूलता है 21 सप्रेल का जब ब्रम कुमारीस की हमारी एक बेहन सुनीता जी जो किशना नगर से सेवा करते करते और टीचर बनके और सूरे नगर विवेक विहार के पास सेवा कर रही थी कोविड में भी घरों में जाके लोगों को वो टीटमेंट दे रहे थे मेडिटेशन दे रहे थे लेकिन वो भी नई बच पाया उस चोटी सी उमर में और उनको उसमें वहाँ पे जलाने के लिए कोई एमबुलस बेजने को त्यार नहीं था और इश्वर ने मुझे शक्ती दी उनका दासंसकार भी मैंने अपने हातों से किया ना अपने आपको धन्ने समझता हूँ और मेरे लिए वो 26 अपरेल का दिन नहीं भूलेगा कि रात के ढ़ाई बज़े जब सारी दुनिया सो रही होती है एक ऐसी सक्षियत थी जिसने मुझे फोन किया और क्या कहा उन्होंने एक लफज के अंदर कि शंटी जी आपको हम टीवी पे लाइव देख रहे है पूरा देश आपके साथ है आप इसी प्रकार सिवा करते रहे है इश्वर आपको और शक्ती दे जैहिन और वो व्यक्ति थे निरेंदर मोदी जी भारत के परधान मंत्री अगले दिन मुझे फोन आया उपरासपती जी की बैंके अनाइड़ी जी का जुन्हें ने बहुत ही अच्छे लफाजों में मुझे कहा कि शंटी जी आपने गुरु गॉबिन सिंग जी की उस कहानी को सत्य कर दिया कि सवा लाक से एक लड़ा हूँ चिडियों से मैं बाज लड़ा हूँ तबे गॉबिन सिंग नाम कहा हूँ आपने सिख कौम का नाम रोशन किया मैं जिन्दगी में नहीं सोच सकता था कि एक छोटा सा सेवा करने के माध्यम से जो मैंने काम शुरू किया था 27 साल पहले कि रात के 11 बजे मुझे एक मंतरी जी फोन करते हैं हर्श्वर्दन जी शंटी जी क्या कर रहे हैं मैंने का जी सो रहा हूँ 25 जनवरी कहते हैं आप टेलिवीजन लगाए आपका नाम टीवी पे चल रहा है रास्पती जी ने आपका पदमशिरी घोशित कर दिया है यह इश्वर की किर्पा है यह इश्वरी शक्ती है आप भी जो ध्यान से काम करें काम को छोटा मत समझे कभी मैनस से करें लगन से करें आप जिस संस्था के माद्यम से यहां आए हैं पूरी दुनिया में मैं तो यही कहूँगा कि पता नहीं कहा कहा नाम है लेकिन दिल्ली में मैं देखता हूँ कि आज कोने कोने में इस शक्ती का परसारन हो रहा है मेरे जैसे तुछ व्यक्ती को बुला के यहां पर सम्मान दिया गया मैं उसके लिए धन्यवाद करता हूँ यहां आए हुई सारी संगत का मैं भारत सरकार का भी धन्यवाद करता हूँ मंच पे आए हुए अत्यतियों का भी धन्यवाद करता हूँ और यही कहूँगा कि आप यहां से जब जाएं तो अपने छेतर में इस सद्भावना का संदेश लेके जाएं कि मजहब नहीं सिखाता आपस में वैर रखना हिंदी हैं वतन हैं हिंदुस्ता हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा जै हिंद जै भारत